क्या हाल सर आपके?
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह।
ठीक है, घर चलाना कैसा आजकल?
जी देखिए, मेरा तल्लुक जो है ना वो अपना आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट से है। तो हम पूरे पंजाब के जो ड्राइंग्स होती हैं ना बिल्डिंग्स की, वो हम डिज़ाइन करते हैं। तो हम सारे जो यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं और काफ़ी अरसे से आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन जो है ना वो अपने हकूक़ के लिए अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए आते हैं। पढ़े लिखे लोग हैं, हमें अच्छा नहीं लगता इस तरह सड़कों पे आना, हमारी वजह से और लोगों को भी डिस्टर्बेंस होती है। तो इस वक्त जो हालात पैदा हो गए हैं ना, तो वो हालात ये हो गए हैं कि हम अपने बच्चों की ना तो पढ़ाई का सिलसिला चला रहे हैं, ना हमारे अखराजात पूरे हो रहे हैं। पेट्रोल है वो बढ़ रहा है, पेट्रोल के साथ साथ खाने पीने की तमाम अशिया जो है वो दिन रात बढ़ रही हैं, मेडिकल जो है बढ़ रहा है। और हम ये देख रहे हैं, एक अब मेरा सिक्सटीन स्केल है, सोलहवां स्केल है मेरा, मुझे जो गवर्नमेंट घर का किराया देती है वो चार हज़ार पचानवे रुपये है। मुझे आप बताएं वो चार हज़ार पचानवे रुपये के अंदर क्या कोई मकान किराए पे मिलता है? कोई दुकान नहीं मिलती। मेडिकल जो मुझे पर मंथ मिलता है मेरे फैमिली के लिए और मुझे, वो पंद्रह सौ रुपया मिलता है, डेढ़ हज़ार रुपया। और इसी तरह कन्वेंस अलाउंस जो मिल रहा है इस वक्त, पेट्रोल जो है ना वो तीन सौ बत्तीस रुपये है। मेरा दो दो लीटर पेट्रोल अगर लगे, सिर्फ दो लीटर, तो मैं समझ रहा हूँ कि मेरा वो इक्कीस से बाईस हज़ार रुपया पर मंथ पेट्रोल है। और मुझे जो कन्वेंस अलाउंस मिलता है वो पाँच हज़ार रुपया है। इसी तरह बहुत सारे मसाइल हैं हमारे। तो गवर्नमेंट ने तनख्वाह बढ़ाई, वो भी हमने यहाँ पाँच दिन धरना दिया, बड़ी मुश्किल से वो बढ़ी, लेकिन वो हमने लेने से पहले ही गवर्नमेंट ने इतनी महंगाई कर दी। अभी तो मैं बिलों की बात नहीं कर रहा कि बिल कैसे देने हैं। तो आ, अभी जो रिसेंट बिल आया है तो वो बाइक बेचनी पड़ गई बिल देने के लिए,
बाइक बेचकर बिल अदा किया।
बाइक बेचनी पड़ गई, बाईस हज़ार रुपये बिल आ गया, अट्ठाईस हज़ार की बाइक बिकी। क्या करें, कहाँ से पूरा करें? क्योंकि दूध वाले दूध आना है घर, कितना दूध है, डेढ़ लीटर दूध है, अब दो सौ रुपये लीटर दूध है, वो तीन सौ रुपये का है। मैं अगर अपनी तनख्वाह गिनाना शुरू करूं, अगर मेरी सत्तर हज़ार रुपया पे है ना, तो मेरे घर का खर्चा कोई अयाशी नहीं है, सिर्फ जो ज़रूरियात है वो एक लाख चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार है। इतने परेशान हैं हम लोग। हम तो इल्तजा ही करते हैं गवर्नमेंट से कि आप खुदारा हमारा कोई ख्याल करें।
पेंशन मामला, लीव कैशमेंट।
हाँ, अब जो नया जो हमारा लीव इनकैशमेंट का मामला किया हुआ है यकम जून से, उसमें बड़े कबाहतें आ गई हैं। हम रिटायरमेंट लेते हैं तो वो हमारा पैसा मर जाता है। मिसाल ऐसे दे रहा हूँ कि एक आदमी, उसकी अगर बेसिक एक लाख रुपये है तो उसको इनकैशमेंट जो मिलना था, लीव इनकैशमेंट, वो बारह लाख मिलना था, अब वो इनिशियल पे कर दिया है। अब मेरी जो इनिशियल है ना वो अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ है। अब आप सोचें कि वो मेरी जो बारह लाख मिलना था वो अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के हिसाब से मिलेगा मुझे।
अब उसमें एक और इन्होंने काम जो हमें आ रहा है कर रहे हैं कि जो मेरी ग्रेचुटी अगर मुझे पच्चीस लाख मिलनी थी वो पाँच लाख रुपया मिलेगी। जब भी कोई गवर्नमेंट कानून बनाती है तो वो आगे आने वाले जो लोग नौकरी में मुलाजिम पेश आएंगे ये उनके लिए होते हैं। जो अट्ठाईस साल से तीस साल से काम कर रहे हैं, जिन रूलों पे आए थे उनके ऊपर ये कवानीन लागू नहीं होते। हम बहुत परेशान हैं इस वक्त, सारे ये मुलाजिम पढ़े लिखे लोग हैं। मैंने डिप्लोमा किया हुआ है तीन साल का, सोलह सताईस साल मेरी अट्ठाईस साल सर्विस हो गई है, स्केल नंबर सोलह का मुलाजिम हूँ, ये मेरा भाई सोलह का मुलाजिम है, ये और दोस्त खड़े हैं। हम पढ़े लिखे लोग हैं, हमें ये सड़कों पे आना अच्छा नहीं लगता, लेकिन मजबूर हो गए हैं।